बॉलिवुड के जाने माने अभिनेता आमिर खान को मिस्टर पर्फेक्शनिस्ट का दर्जाद दिया जाता है जिस शिद्दत के साथ वो फिल्म में अपने किरदार को निभाते हैं उसकी जितनी दारीफ की जाये शायद उतनी कम होगी लेकिन अपने करियर के शुरुवाती दौर में वो अपने मजा की अंदास के चलते ही काफी जादा लाइम लाइट में रहते थे सुनने में तो ये भी आता है कि वो अपने को एक्टर्स के साथ कई बार प्रैंक्स भी करते थे वही अब आमिर खान को लेकर हाल फिलहाल जो नई खबर सामने आई है वो सुन कर आप हैरान रह जाएंगे दरसल आमिर खान अपनी फिल्म की हीरोईन्स के हाथ पर थूप दिया करते थे जिसके चलते कई बार उन्हें एक्टर्स के गुसे का भी शिकार होना पड़ता था जी हां बिल्कुल सही सुन रहे हैं आप हाल ही की मीडिया रिपोर्ट्स में ये बात सामने आई है कि उन्होंने जानी मानी एक्टर्स जूही चावला और माधूरी दिक्षित के हाथ पर थूप दिया था दरसल जिस वक्त पर आमिर खान एक्टर्स जूही चावला के साथ फिल्म इश्क की शूटिंग कर रहे थे तो उस वक्त उन्होंने जूही से कहा था कि वो एस्ट्रोलोजी के बारे में जानते हैं जिसके बाद जूही ने अपना हाथ दिखाया अब जैसे ही जूही ने अपना हाथ आमिर के हाथ में दिया वो उनके हाथ पर थूक कर भाग गए और इस बात से जूही को काफी ज़ादा गुसा आया था इतना गुसा आया था कि वो अगले दिन शुटिंग पर रही आई और इस वाकिय के बाद कई साल तक इन दोनों के बीच बातचीत बन रही हाला कि अब इन दोनों के बीच सब कुछ नॉर्मल है वही जब वो धगदग गर्ल माधूरी दिक्षित के साथ गाने खंबी जैसी खड़ी है कि शुटिंग कर रहे थे तो उस वक्त भी आमिर ने यही बताया माधूरी को कि वो हाथ देखना जानते हैं जिसके बाद माधूरी काफी ज़्यादा एकसाइटिड हो गई और उन्होंने अपना हाथ आमिर की तरफ बढ़ा दिया अब आमिर ने पहले तो उनके हाथ की और ध्यान से देखा और फिर से वही हरकत धोरा दी ऐसे में माधूरी होकी लेकर आमिर के पीछे दोड़ पड़ी गौरतलब है कि इस बात का जिक्र फिल्मकार फरा खान ने भी किया था अठारवे मुंबई फिल्म फेस्टिवल में आमिर खान की फिल्म जो जीता वही सिकंदर के रियूनियन के दोरान उन्होंने बताया था कि वो शुरुवात में अपनी फिल्म की अभीनेत्रियों के हाथ पर थूख दिया करते थे जिसके बाद आमिर ने भी मजा किया लहसे में कहा कि उन्होंने जिस हीरोईन के हाथ पर थूखा वो नंबर वन बन गई है बताते शले कि आमिर की अपकमिंग फिल्म लाल सिंग चड़ा है जिमें उनके साथ नज़राएंगी अभीनेत्री करीन कपूर खान मनोरंजन जगत से जुड़ी ताजातरीन खबरों के लिए हमारे चैनल यूनियूस को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि आप तक पहुचता रहे हमारा हर लेटिस्ट अपडेट